आप आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और वीडियो को लाइक शेयर करना ब्रिकुल भी ना भूले बात करते हैं टेवी सीरियल इमली के ओंगोइंग ट्रैक के तो आप देख रहे हैं कि इमली के सामने सूरिया का सचा चुका है कि अगस्तिया की मौत का जिम्मेदार कोई और नहीं बलकि सूरिया है सूरिया के चलते ही अगस्तिया मौत के घाट उतरा है और जिसकी वज़े से उसकी पूरी जिन्दगी बिगड़ चुकी है उसकी जिन्दगी में तूफाना चुका है यह तो रही हमारे ओंगोइं ट्रैक की बात लेकिन अगर इमली के लेटेस्ट राव को रोप किया था इस शो में में लीड के तौर पर उतना अच्छा रिस्पॉंट इन दोनों की जोडिया इस शो की कहानी से नहीं आया है एस पर दर रिकॉर्ट्स की माने तो जितने हिट इमली के बाकी के दो सीजन हुए थे ये शो ये सीजन उतना जादा कुछ खास क अमाल नहीं कर वाया है तो वहीं ओडियंस भी यहां शो को कुछ खास इंजॉय करती हुई नजर नहीं आ रही है कुछ मीडिया रेपोर्ट्स की माने तो सुनने में ये भी आया कि अब तक गुल खान का ये बनाय हुआ शो जिस अंदास में रन हो रहा था अभी भी इसमें स एंट्री होने वाली है अग्रीजा और सही केतन राओ की एक्जिट के साथ एस पर दर रिकॉर्ट्स की माने तो सुनने में आ रहा है कि बहुत जल्ड़ा आपके सामने इमली का नया जो क्रू है वो निकल कर सामने आएगा जिसके बाद टी आर पी रेटिंग्स में क्या यहा सामरेशनल लीप को लाने के बारे में सोचा जा रहा है जिसके वज़े से काफी लोगों को एंटर्टेन्मेंट और इंक्रीज होने की एक्साइटमेंट है कुछ का कहना है कि अगर मेकर्स यहां पर डिफरेंट स्टोरी लाइन लाएंगे तो सब के लिए जाद अच्छा होगा तो वहीं उर्ती-उर्ती खबरों के माने तो बताया यह भी जा रहा है कि इस बार की जो स्टोरी लाइन होगी वह अब तक के सीजन्स की स्टोरी से एकदम डिफरेंट होगी और काफी जादा इंट्रेस्टिंग तौर तरीके से यहां पर शो को शुरू किया जाएगा वेल अगर ऐसा होता है तो आप कितना मिस करने वाले हैं अद्रिज और सईर केतन राओ की जोड़ी को कॉमेंट कीजे साथ यह वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले